ओम स्री गणेशाय नमा दोस्तों ओम गणपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के वरसब रासी फल के बारे में की आज के दिन वरसब रासी वालों को किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा इनका बीजिनेश और व्यापार कैसा रहीगा इनका केरियर और घर परिवार कैसा रहीगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहीगी इसके साथ ही स्वास्त की महत्पूर्ण जानकारी भी हम आपको देंगे और आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आपका दिन और भी बहतर और अच्छा हो सके दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटिफिक्सन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक नईनी वीडियो समय समय पर पहुंच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा फिर सब रासी वालों का आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है तो आज का दिन आपके लिए बेहत सांदार और सफलता भरा रहेगा आपने जो पिछले समय में निवेस किया था उसमें अब आपको लाब हासिल होने लगेगा और यह आपको अधिक समय तक लाब बिर्दान करते रहेंगे जियां दोस्तों आपका कम्यूनिकेशन और काम करने की असरदार चमता आपको सफलता के और नजदीक लेकर जाएगी इससे आपको उमीद से भी ज़्यादा सफलता हासिल होगी विवशाय के लिए भी आज का दिन सफलता लेकर आया है आप जिस भी काम की शुरुवात करेंगे उसमें आपको सफलता और सकसेस अवस सही प्राब्द होगी और आप अपने विवशाय को एक नई दिसा दे पाएंगे आज अगर आप भी शुरुषे के लिए निवेस करते हैं तो आपको भी शुरुषे में इससे अधिक सदिक लाब मिलेगा दोस्तों आज का दिन आपके केरियर को एक नई दिसा देगा आपके केरियर में एक नई उचाई और एक मुकाम आप हसिल करेंगे आज कारिय श्तर में अपने सहीयोगयों की मदद करके आपको खुशी हासिल होगी और कारिय श्तर में आपको मान सम्मान प्राप्त होगा आपके सीनियर्स आपसे अधिक प्रसन रहेंगे इससे आपकी लोग प्रयाता में भी बड़ोतरी होगी इससे आपके विरोधी तेल मिला उठेंगे आपको अपनी बुद्धी और विवेक से काम लेना होगा और यदि कोई कोट केस चल रहा है तो उसमें भी आजजीत हासिल होगी जी हाँ दोस्तो आज प्रोपर्टी से आपको अधिक मुनाफा प्राप्त होगा वियापार के सिलसले में की गई यात्राएं लाप्तरद रहेंगे विद्ध्यार्तियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा विद्ध्यार्तियों को अपने प्रियासों में सफलता के योग रहेंगे यदि आप किसी प्रिट्यों किता में इस्ता लेते हैं से रिष्टे और मजबूत होंगे जिहां दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके लिए क्या नेगर्टिव रहने वाला है दोस्तो आज धन के लेंदेन में पूर्ण साधानी की आवज सकता होगी नहीं तो उधार दिया हुआ धन फस भी सकता है आपके साथ धोका भी हो सकता है दोस्तो नोकरी पेसा लोगों को अपने अधिकारी और सहीयोगयों साथ गलत फैमिया पैदा खुश सकती है इस दोरान आप अपनी वानी पर पूर रूप से नियंतरन रखें सयम रखें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी आपकी और से समर्प दिल और प्यार का जजबा आपके जीवन साथी को खुशी दे सकता है आज आप अपने जीवन साथी के साथ कुछ बहतरीन पल गुजारेंगे आपको महसूस होगा कि आज आपका दिन सबसे बहतरीन और अच्छा रहा है आप आज अपने लवर्स को कोई गिफ्ट प्रिदा करते हैं तो इसमें आपको अधिक लाब होगा साथी व्युवसाई में तरक्य और धनलाब के योग रहेंगे आज आपकी व्युवसाई की स्तिती पहले से बहतर और अच्छी हो जाएगी जियां दूस्तों और आपको अधिक से अधिक मनाफ़ा प्राप्त होगा साथी चल कर लेतियां आपका घर परिवार कैसा रहेगा दोस्तों आज घर परिवार का वातावान बेहदी अच्छा रहेगा आपके घर परिवार पर आया संगट दूर हो जाएगा दामपत्य जीवन खुशनुमा रहेगा जीवन साथी से संबंद मजबूत होंगे जीवन साथी हर कारि आपका सभीयोग करेंगे और मदद भी करेंगे आपसी पारिवारिक मदभे दूर होंगे और सामाजिक मानसम्मान बढ़ेगा आपकी कोई बड़ी उपलब्दी आज परिवार के सदर सोगस को उत्सा से भर देगी आपके प्रिया का प्यार आपके पिर्टी और भी गहरा हो जाए गजिया दोस्तों भाई बेनों में आपसे रिष्टे और मजबूत होंगे माता पिता का आसिरुआत आपको मिलीगा दोस्तों बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसे रहेगा दोस्तो इस समय में आपका स्वास्त काफी अच्छा रहने वाला है अपने स्वास्त के पिर्ती लापरवाही ना बरतें मौसम देनित कोई समस्या जैसे सरदर्दिया पेरों में सूजन उत्पन हो सकती है साथदान रहें नियमत योग अभ्यास करें और प्रणायाम करें दोस्तो आज आप ये विशेश उपाई अवस्षे करें माता तुलसी की पूजा उपास ना करें और सुद्ध देशी घीकत दीपक चलाएं और साथ में ही तुलसी माता को जैलर पित करें और तुलसी माता के पास पूरू की तरब मुझ करके बैड़ जाएं और इस मंतर का एक सुआठ बार जहाप करें ओम स्री लक्षमे नमा ओम स्री लक्षमे नमा इस पिरकार उपाई करने से आपको अफश्री ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो माल लक्षमी का असरवाद आपको प्राप्त हो कमेंट में जैल लक्षमी मावसे लिकें धन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुबोर मंगल में हो